तो हम बात कर रहे थे कन्या लगन के बारे में। कन्या लगन के विभिन्न भाव में जब शनि स्थित होते हैं तो शनि अपनी महादशा में आपको क्या-क्या रिजल्ट देते हैं। इससे पहले अपने नवम भाव के बारे में बात की थी। इस वीडियो में बात करेंगे दसम भाव के बारे में। तो अगर आपका कन्या लगन है तो आपके दसम भाव में मिथुन राशि है और बुध की राशि में जब भी शनि स्थित होते हैं तो यहाँ शनि अपनी महादशा में काफ़ी अच्छे रिजल्ट करते हैं। हाँ, इतना जरूर है जो जातक है अपने पिता से थोड़े मतभेद रख सकता है, अपने फैमिली मेम्बर्स से वो काफ़ी मतभेद रख सकता है कभी-कभी, और इवन वो माता के साथ काफ़ी अटैच्ड रहेगा, लेकिन फिर भी माता से उसके कुछ हद तक मतभेद हो सकते हैं। शनि की दशा के दौरान जातक बहुत ज़्यादा फेमस होगा, अपने खुद के एफर्ट बहुत ज़्यादा लगाएगा, मेहनत करेगा और वो जैसे ही एक रेपुटेशन वो चाहता है अपने करियर में वो सब प्राप्त करेगा। यहाँ पे बुध की राशि में शनि के होते हुए जातक के पास बहुत सारी ऐसी ट्रिक्स हो सकती हैं, जातक के पास बहुत सारे ऐसे मामले हो सकते हैं जहाँ पर वो जीवन में आगे बढ़ सकता है, उसको वास्तव में रास्ता दिखेगा आगे बढ़ने का। तो यहाँ एक स्व अनुशासन में रहते हुए जातक अपने करियर में बहुत कुछ कर सकता है। इसके अलावा ऐसा शनि अब डिपेंड करता है कौन सी एज में आपको महादशा आ रही है। अगर आपको बहुत अर्ली एज में ऐसी दशा आ जाती है तो थोड़ा डोमेस्टिक एनवायरनमेंट आपका खराब कर सकती है, और अगर मिड एज में दशा आ जाती है तो मिड एज में ज़्यादा हार्डवर्क करवा सकती है। इसके अलावा किसी जातक को अगर ओल्ड एज में ऐसी दशा आ जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा उसको नेम फेम मिलता है अपने करियर में। लेकिन चलो इसकी बात तो हम एंड में करेंगे। बट अगर देखा जाए तो यहाँ मिथुन राशि है और मिथुन राशि होने की वजह से यहाँ शनि स्थित है तो निश्चित रूप से जातक है वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो कन्वर्सेशन है उसका उस पर ध्यान देगा हमेशा, और जातक खुद की जो अहमियत है वो वास्तव में समझेगा अपने कैरियर में, और वो खुद के बल पे क्या कुछ कर सकता है कैरियर में, क्या कुछ नहीं कर सकता, और उसको कहाँ पर किसी दूसरे की ज़रूरत पड़ेगी, ये सब जातक को बहुत अच्छे से पता होगा। इस प्रकार का जातक बिजनेस करके भी बहुत अच्छा पैसा अर्न कर सकता है और अपनी एक अलग पहचान बना सकता है। इसके अलावा शनि देखिए यहाँ ड्यूअल साइन में, ड्यूअल साइन में होने की वजह से जातक के पास दो-दो प्रकार के विचार हो सकते हैं। हो सकता है वो बिजनेस के बारे में भी सोच रहा हो सेम समय पे, या फिर वो कोई भी पार्ट टाइम जॉब कर रहा है, एक फुल टाइम जॉब कर रहा है, या फिर वो पार्ट टाइम बिजनेस कर रहा है या फुल टाइम जॉब कर रहा है, ये सब हो सकता है। यहाँ शनि स्थित है तो शनि निश्चित रूप से बहुत ज़्यादा आपको सीरियस बनाएगा अपने प्रोफेशन के प्रति। जातक बहुत ज़्यादा ईमानदार होगा, कभी भी वो काम चोरी नहीं करेगा, अपना हर काम वो समय पर करने को देखेगा। इसके अलावा ऐसा शनि आपको कभी-कभी विदेश से भी फायदा पहुंचा देता है, आपको कभी-कभी बिजनेस में भी काफ़ी अच्छा फायदा शनि करा देता है। पर देखा जाए तो आपके चार्ट में शनि फिफ्थ और सिक्स्थ हाउस के स्वामी बनते हैं। ऐसे में कुछ बाधाओं का सामना आपको शनि की दशा स्टार्ट होने पर अवश्य करना पड़ सकता है अपने करियर में। लेकिन जैसे जैसे शनि की दशा आगे बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपको एक अच्छी समझ आ जाएगी अपने करियर की, और किस प्रकार से आपको अपने करियर को आगे चलाना है ये आपको सब समझ में आएगा।
शनि का यहाँ स्थित होना बताता है कि जातक अपने काम के प्रति कितना रिजिड हो सकता है, कितना ज़्यादा मेहनती हो सकता है, कितना हार्डवर्किंग वो हो सकता है और साथ ही कितना कैपेबल हो सकता है किसी भी परिस्थिति, किसी भी स्थिति को हैंडल करने के लिए। यहाँ शनि स्थित है तो निश्चित रूप से आप अपने काम पर पूरा पूरा फोकस करेंगे और ऐसा भी हो सकता है कभी-कभी आप अपनी डोमेस्टिक लाइफ पे उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे, सबसे ज़्यादा ध्यान आपका आपके काम पर, अपने जॉब पर रहेगा। तो यहाँ पे व्यक्ति को ऐसा शनि काफ़ी ज़्यादा बिजी कर देता है, बहुत ज़्यादा उसको समय लगता है किसी काम को करने में, ये थोड़ा सा प्रॉब्लम ज़रूर आ सकती है। इसके अलावा शनि पांचवें और छठे घर के स्वामी होने की वजह से बाधाओं को ज़रूर आपकी लाइफ में लेके ही आते हैं और बाधाएं आने के बाद ही वो आपको सिखाते हैं। बाधाओं से ही आप सीखेंगे, यहाँ पे आप इतना इजीली नहीं सीखने वाले। इसके अलावा मेनली आप क्या अपने प्रोफेशन के बारे में सोच रहे हैं, किस प्रकार से आप प्लानिंग कर रहे हैं, क्योंकि पंचम भाव यहाँ जुड़ा हुआ है, तो आप अपनी क्षमता का किस प्रकार से उपयोग कर रहे हैं अपने प्रोफेशन में, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। अब अगर हम देखेंगे तो सबसे पहले शनि की दृष्टियों की बात करेंगे। शनि यहाँ से बारहवें भाव को देखते हैं। बारहवें भाव को देखने की वजह से ऐसा शनि आपको विदेश से फायदा करवा सकता है, विदेश यात्रा दे सकता है, इवन वो विदेश में आपको सेटल कर सकता है। इसके अलावा कुछ बहुत ज़्यादा जो खर्चे हैं वो आपके ज़रूर बढ़ेंगे शनि की दशा के दौरान। इसके अलावा जातक कभी-कभी अपने कैरियर के प्रति बहुत ज़्यादा बंधा हुआ फील करेगा, बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन में वो अपने आप को फील करेगा, ये थोड़ी समस्या आपको ज़रूर आ सकती है। इसके अलावा जातक को अपने शनि की दशा के दौरान कुछ हद तक ज़्यादा ही मेहनत करनी पड़ सकती है या एक्स्ट्रा कुछ जिम्मेदारियां अपने ऊपर लेनी पड़ सकती हैं। शनि उसके बाद देखेंगे आपके फोर्थ हाउस को। फोर्थ हाउस पर जब शनि की दृष्टि पड़ेगी, ऐसे में ये घरेलू जीवन के लिए उतनी अच्छी स्थिति नहीं है। यहाँ पे जातक थोड़ा सा कमी फील करेगा, संतुष्टि उसको कम रहेगी घरेलू जीवन से और वो घर पे उतना समय नहीं दे पाएगा। अगर वो समय देना भी चाहता है तो उसको अपना जो समय है अपने कार्य क्षेत्र से काटना पड़ेगा। तो एक बैलेंस वाली स्थिति हमें नहीं देखने को मिलती फिर ऐसी कंडीशन में। यहाँ पे शनि कभी-कभी आपके अपने परिवार से आपको विवाद भी करवा सकता है और ऐसी स्थिति बहुत बार बन सकती है जब आप ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने प्रोफेशन को देने की वजह से ऑफिस में ज़्यादा टाइम बिता रहे हैं, लेकिन घर पे उतना ज़्यादा टाइम नहीं बिता रहे, या फिर आप घर के मामलों को बहुत ही ज़्यादा सीरियसली नहीं लेंगे, तो ये एक थोड़ा परेशानी का कारण बन सकता है। इसके अलावा ऐसा शनि आपको थोड़ा मेंटली भी डिस्टर्ब करेगा। उसके बाद शनि देखते हैं आपके सेवन्थ हाउस को। देखिए सेवन्थ हाउस को शनि द्वारा देखा जाना काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे कुछ हद तक आपको आपके जीवन साथी की अच्छी मदद मिल सकती है आपके कार्य क्षेत्र में। बट यहाँ जीवन साथी के साथ काफ़ी मतभेद देखने को मिलते हैं। जातक अपनी मैरिड लाइफ पर पूर्ण रूप से फोकस नहीं कर पाता, उसको अपने मान सम्मान की चिंता बहुत ज़्यादा रहेगी, उसको अपने कैरियर की चिंता बहुत ज़्यादा रहेगी। हालांकि टेंथ हाउस में शनि है तो अपनी दशा के दौरान शुरुआत में कुछ बाध्यताएं, कुछ रेस्ट्रिक्शन देने के बावजूद शनि एक बहुत ही स्टेबल स्थिति आपको जरूर प्रोवाइड करेगा। लेकिन देखा जाए तो स्टेबल स्थिति आते आते काफ़ी ज़्यादा समय लग जाएगा।
अब देखिए यहाँ पे शनि जब भी सप्तम भाव को देख रहे हैं तो सप्तम भाव को शनि द्वारा देखा जाना ये भी दिखाता है कि जीवन साथी की सेहत को लेके आप थोड़े परेशान हो सकते हैं। जीवन साथी के साथ रिलेशनशिप को लेके आप बहुत ज़्यादा असंतुष्ट रह सकते हैं, उनसे थोड़े मतभेद रख सकते हैं। इसके बाद हम देखेंगे कौन से एज पीरियड में ये दशा आया आपके लिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा और कौन-कौन से एज पीरियड में ये क्या-क्या रिजल्ट दे सकती है। तो हमने इसको सिर्फ तीन भागों में डिवाइड किया। जैसे किसी जातक को बहुत अर्ली फेज में ये दशा आ जाती है, अर्ली फेज में अगर ये दशा आती है तो आपके मानसिक स्थिति को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है, घरेलू सुख की आपको कमी देखने को मिल सकती है। इसके अलावा माता-पिता का रेस्ट्रिक्शन, माता-पिता के बहुत सारे ऐसी चीज़ें आपको झेलनी पड़ सकती हैं जो वास्तव में आपको झेलनी नहीं चाहिए। इसके अलावा शनि क्योंकि डोमेस्टिक एनवायरनमेंट ऐसा कर देता है जहाँ पे आपके पास सिर्फ मूलभूत सुविधाएं या कुछ सुविधाएं ही अवेलेबल हैं, तो ऐसे में थोड़ा सा आपका जो शुरुआती जीवन है वो थोड़ा सा दिक्कत में हो सकता है, रिस्ट्रिक्शंस में हो सकता है या पूर्ण रूप से आपको सुविधाएं ना मिली हो, ऐसा हो सकता है। उसके बाद बात करें अगर किसी जातक को मिड एज में ऐसी दशा आती है लगभग 25 साल या 30 साल के एज पीरियड में, उस समय जातक के पास बेहतरीन क्षमताएं होती हैं, वो बिल्कुल सक्षम होता है किसी भी काम को करने को लेके, तो ऐसे में जातक ज़्यादा सफल हो सकता है, लेकिन उसको सफलता धीरे-धीरे ही मिलती है। इसके बाद अगर हम देखें किसी जातक को बहुत लेट एज में, ओल्ड एज में अगर शनि की दशा आती हो तो ऐसी दशा आपको ज़्यादा से ज़्यादा नेम फेम दे सकती है, कार्य क्षेत्र में आपको बहुत ज़्यादा परफेक्ट बना सकती है। इसके अलावा देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी आप फेमस हो सकते हैं। लेकिन देखिए अर्ली एज की ये दशा नहीं है एक्चुअल में, और अर्ली एज में अगर ये आ जाए तो जातक को ज़रूरत से ज़्यादा एफर्ट करने पड़ सकते हैं। तो ये कुछ रिजल्ट्स रहेंगे जब भी शनि आपके टेंथ हाउस में स्थित हो और शनि की महादशा आपको आ रही हो उन्नीस वर्ष की।